हेलो एवरीवन, आज डेट है फिफ्टींथ ऑफ सितंबर 2021 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस Video में हम The Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel Volcano IAS Academy का लिंक दिया हुआ है। First important news map based, और आज आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है कि ग्लासगो जो है वो कहाँ पर सिचुएटेड है। अभी कुछ ही समय में वहाँ पर एक इंपॉर्टेंट मीटिंग होने वाली है, उसके बारे में भी आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, हमारे जो पीएम हैं उन्होंने यूपी के एक सिटी है अलीगढ़, जिसको सिटी ऑफ लॉक्स के नाम से जाना जाता है, वहाँ पर उन्होंने उत्तर प्रदेश में डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का फाउंडेशन रखी। इसके अलावा वहाँ की जो स्टेट यूनिवर्सिटी है एक, उसका नाम बदल करके फ्रीडम फाइटर राजा महेंद्र प्रताप सिंह के नाम पर रख दिया। यहाँ पर उन्होंने जो फार्मर्स हैं उनको एक तरीके से संबोधित किया और बहुत सारे उनकी गवर्नमेंट के जो इनिशिएटिव है उनके बारे में भी बताया। पीएम ने सबसे पहले शुरुआत इस तरीके से की कि जो यूपी है, उत्तर प्रदेश है, वो कुछ ही समय में हमारी कंट्री का डिफेंस प्रोडक्शन में और एजुकेशन में एक फ्यूचर हब होने वाला है। इंडिया जो पहले एक बिग इम्पोर्टर था डिफेंस प्रोडक्ट्स प्रोडक्ट्स का, अब बहुत ही जल्दी एक्सपोर्टर के रूप में अपनी जो स्ट्रेटजी है उसको चेंज करता जा रहा है। मतलब इम्पोर्टर से एक्सपोर्टर में इंडिया की जो पॉलिसी है वो चेंज होती जा रही है। इतना यहाँ पर हमारे यहाँ पर डिफेंस प्रोडक्शन होने लग गया है। प्राइम मिनिस्टर ने ये बताया कि चौधरी चरण सिंह जो है जाट बेल्ट में ऐसे राजा थे जिन्होंने फार्म लॉज मतलब किसानों के लिए बहुत ज़्यादा काम किया। सेम इसी तरीके से जो हमारी गवर्नमेंट है वो भी स्मॉल फार्मर्स के साथ में खड़ी हुई है। एनडीए गवर्नमेंट की तारीफ करते हुए उनकी जो स्कीम्स हैं उन्होंने जो बताया कि किस तरीके से दो हेक्टेयर से कम जिन किसानों के पास में, जिन फार्मर्स के पास में ज़मीन है, उनके इंटरेस्ट के लिए हमने हमेशा से ही काम किया है। ओके, और हमारी कंट्री में हर दस फार्मर्स में देखें तो हर दस टेन फार्मर्स में से जो एट फार्मर्स हैं वो स्मॉल फार्मर्स की जो कैटेगरी है उससे बिलोंग करते हैं। अच्छा, एक टर्म हमेशा न्यूज़ में रहती है M S M E. M S M E जो टर्म रहती है इसमें ई जो है वो एंटरप्राइजेज है। एम एस एम इसका क्या अर्थ है? ओके, ये भी आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। उन्होंने बोला कि किसानों को कैसे स्ट्रेंथन किया है एनडीए गवर्नमेंट ने, तो उन्होंने बताया कि किसान क्रेडिट कार्ड के तहत हमने इंश्योरेंस स्कीम को स्ट्रेंथन किया। इसके अलावा जो एमएसपी है उसको 1.5 टाइम्स तक हमने इंक्रीज कर दिया है। ओके, यहाँ पर जो यूपी के सीएम हैं उनकी तारीफ करी कि किस तरीके से जो फार्मर्स हैं, जो केन फार्मर्स हैं, उनको अब तक एक लाख तैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए जो गवर्नमेंट है वो दे चुकी है। 2007 से 2017 में सिर्फ जो गवर्नमेंट है उन्होंने तिरानवे हज़ार करोड़ रुपए दिए थे और उन्होंने बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर दिया है केन फार्मर्स के लिए। कुछ ऐसी स्कीम जैसे गरीब कल्याण अन्न योजना, आत्मनिर्भर भारत पैकेज, जिससे जीवन और जीविका इस पेंडेमिक के समय में दोनों को ही इंश्योर किया गया है। ओके, तो एक तरीके से जो भी इनिशिएटिव गवर्नमेंट के रहे उनके बारे में बताया गया कि किस तरीके से स्मॉल फार्मर्स को हमने जो इंटरेस्ट है, उनके जो इंटरेस्ट हैं, उनके जो बेनिफिट्स हैं, उनको इंक्रीज़ करने की हमने कोशिश की है। अब देखो मेंस के हिसाब से ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगर मेंस में आता है कि गवर्नमेंट किस तरीके से अपने इनिशिएटिव स्टार्ट कर रही है जिससे आप स्मॉल फार्मर्स, देखो फार्मर्स प्रोटेस्ट जो है वो लॉन्ग टर्म से चल रहा है, तो फार्मर्स को लेकर के क्वेश्चन ईजिली पुट ऑन किया जा सकता है कि स्मॉल फार्मर्स के जो बेनिफिट्स हैं उन फार्मर्स के बेनिफिट्स को किस तरीके से गवर्नमेंट एक तरीके से उनको बेनिफिट देने का कोशिश कर रही है। तो ये सारे पॉइंट्स जो हमारे पीएम ने यहाँ पर बताए उनका आप यूज़ कर सकते हो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आपके मेंस आंसर राइटिंग के हिसाब से ये सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज, देखो जब भी इसी तरीके को कोई स्पीच दिए जाते हैं, स्पेशली जो पीएम के स्पीच है उनको लेकर के तो ये बोला जाता है कि उनके जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ना उनके स्पीच में, उनको आप राइट डाउन कर लीजिए। आपके जो मेंस आंसर राइटिंग में काफ़ी यूजफुल रहते हैं, क्योंकि जो हमारे पीएम हैं उनके जो भी स्टेटमेंट रहते हैं वो बहुत ही चूजी और हर तरीके से मल्टीपल तरीके से वो पॉइंट्स को उठा करके रखते हैं। ओके, तो आपको पॉलिटिकल जो बातें हैं उनको दूर करके जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है उन सबको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है US special envoy for climate mister John Kerry India की विजिट पर थे। उन्होंने बोला कि इंडिया की हम हेल्प करेंगे एमिशन को कम करने के लिए। हालांकि जो ईयर 2020 की लास्ट टाइम इंडिया ने अपने बताया कि पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट के तहत जो हमने नेशनली डिटरमाइंड टारगेट जो हमने एस्टेब्लिश किए थे उसमें हमने बहुत सारे टारगेट्स को अचीव कर लिया है। रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में जो हमने बोला था कि 40% जो एनर्जी है वो हम रिन्यूएबल एनर्जी से गेन करेंगे 2030 तक, जिसमें अभी प्रेजेंट टाइम में ही हम लगभग 37% जो एनर्जी है वो रिन्यूएबल एनर्जी से गेन करने लग गए हैं। मतलब क्लाइमेट में इंडिया ने काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव किया है। यूएस जो है वो भी इंडिया की हेल्प करेगा हर एरिया में, इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर के आप फाइनेंस तक का एरिया देख लीजिए, उसमें यूएस हेल्प करने वाला है। लेकिन अगर नेट जीरो की बात करें तो नेट जीरो जो टारगेट है वो अभी इंडिया ने डिसाइड नहीं किया है। मिस्टर कैरी चाहते हैं कि इंडिया जो है वो अपना टारगेट 2050 तक फिक्स करे, ताकि जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए हमने टारगेट लिया था कि 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा टेम्परेचर को इंक्रीज ना होने देंगे, उस टारगेट को हम इजीली अचीव कर पाए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है इंडिया और यूके के बीच में जो ट्रेड टॉक है वो 1 नवंबर से स्टार्ट होगी। काफ़ी लंबे समय से इसके बीच में प्रोसीजर चल रहा था और जल्द ही इसके बीच में प्रोसीजर स्टार्ट होगा। देखना होगा कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है वो कब तक साइन हो पाता है।
देखो, जैसे ही फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन होता है, दोनों की दोनों जो कंट्रीज़ है ना, उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने लग जाता है। बहुत सारे जो टैरिफ हैं वो हटा दिए जाते हैं, ट्रेड जो है वो करना बहुत ईजी हो जाता है दो कंट्रीज़ के बीच में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है एडिटोरियल पेज से। एडिटोरियल पेज पर पहले कुछ डाटा दे रखे हैं, वो डाटा को आप देख लीजिए। हमारे इंडिया में जो फार्मर्स हैं उनको MSP minimum support price provide करवाया जाता है, लेकिन जो एग्रीकल्चर हाउस होल्ड है उन्होंने अपना 2013 से 2019 के बीच के अगर डाटा को हम देखें तो एग्रीकल्चर हाउस होल्ड ने अपने जो प्रोडक्शन होता है उनके खेत से उनको एपीएससी, एपीएमसी जो मंडीज़ हैं उनमें बेचना कम कर दिया है। इसका कारण ये है कि एक तो उनको लोकल एरिया में जो प्राइवेट ट्रेडर्स हैं वो, वो उनकी संख्या बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है और वो ठीक-ठाक मतलब थोड़ा सा जो गवर्नमेंट का जो टारगेट फिक्स किया जाता है, मान लो वीट के लिए गवर्नमेंट ने दो हज़ार रुपये पर क्विंटल रुपए फिक्स किए, जो प्राइवेट ट्रेडर्स हैं वो लोकल एरिया में ही बहुत ही ईजीली जो फार्म प्रोडक्शन है उसको ईजीली खरीद लेते हैं। हालांकि हल्का सा थोड़ा सा एक गैप होता है प्राइस के अंदर, लेकिन जो एपीएमसी मंडी है वो हर लोकल एरिया में तो प्रोवाइड नहीं है, तो उस एपीएमसी मंडी तक ले जाने के लिए जो ट्रांसपोर्ट का खर्चा आता है, जो अदर एक्सपेंसेज आते हैं, इनसे फार्मर्स को ये लगता है कि लोकल एरिया में ही जो फार्म प्रोडक्शन है उसको ईजिली बेच सकता है। दूसरी प्रॉब्लम ये है कि जो फार्मर्स हैं उनके बीच में मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो प्रोग्राम है उसको लेकर के अवेयरनेस नहीं है, मतलब लोगों को पता ही नहीं है, और इंफ्रास्ट्रक्चर की भी कमी है जिसकी वजह से प्रोक्योरमेंट एजेंसीज में इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, जिसकी वजह से ये जो सिग्निफिकेंट शेयर है वो प्राइवेट ट्रेडर्स की तरफ ज़्यादा इंक्रीज हुआ है। ओके, गवर्नमेंट सुविधा ही दे रही है, लेकिन जब तक लोकल एरिया में जो फार्मर्स हैं उनके पास में लोकल एरिया में इस तरीके के गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं होंगे तब तक जो फार्मर्स का रुझान है वो प्राइवेट जो ट्रेडर्स हैं उन्हीं की तरफ अट्रैक्शन ज़्यादा इंक्रीज होगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ एडिटोरियल में ये जो आर्टिकल है वो अभी टू प्लस टू डायलॉग हुई। ऑस्ट्रेलिया के डिफेंस मिनिस्टर और एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर इंडिया की विजिट पर आए और हमारे डिफेंस मिनिस्टर और एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर के साथ में टू प्लस टू टॉक्स की इनॉग्रेशन हुई। ये जो टॉक्स है इंडिया बहुत सारे कंट्रीज जैसे जापान, यूएस और अदर कंट्रीज के साथ में भी करता है। इसमें स्पेसिफिक फोकस किया जाता है किन्हीं पॉइंट्स के ऊपर और डिफेंस और एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर इस पर पार्टिसिपेट करते हैं। अब देखो, सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स इसमें डिस्कस हुआ वो इंडो पैसिफिक रीजन को लेकर के डिस्कस हुआ। इंडो पैसिफिक रीजन में दोनों के दोनों जो कंट्री हैं ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया और इंडिया दोनों क्वाड ग्रुप के मेंबर हैं और दोनों चाहते हैं कि ये जो इंडो पैसिफिक रीजन है ना वो पीसफुल रहे और प्रोस्पेरस विजन के लिए वो दोनों काम करते हैं। अब यहाँ पर हमारे जो रिलेशन है यूएस के साथ में इंडिया के रिलेशन, उसके बारे में बात की गई है कि हालांकि क्वाड ग्रुप बनने के बाद में 2007 में जो ऑस्ट्रेलिया है उसके ज़्यादातर जो इन्फ्लुएंस है, ज़्यादातर जो इंक्लिनेशन है वो चाइना की साइड रहा, लेकिन बाद में जब चाइना की पॉलिसी कम्प्लीटली ओपन हुई तो उसके बाद में क्वाड ग्रुप दोबारा से ज्वाइन करने की ऑस्ट्रेलिया ने कोशिश की और प्रेजेंट टाइम में ऑस्ट्रेलिया जो है वो क्वाड ग्रुप का मेंबर है। मतलब ऑस्ट्रेलिया के साथ में जो कुछ समय लास्ट डेकेड की अगर हम बात करें तो हमारे जो रिलेशन है वो काफ़ी ठीक हुए हैं। हमने बायलैटरल स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप पे भी साइन किया हुआ है, कंप्रीहेंसिव स्ट्रेटजिक पार्टनर जून 2020 में। ये जो रिलेशन है वो भी हमारी बॉन्डिंग को डीपन करने की कोशिश करते हैं। ओके, बहुत सारे इश्यूज ऐसे हैं जैसे कि हम क्लाइमेट चेंज को लेकर के देख सकते हैं, अफगानिस्तान इशू को लेकर के देख सकते हैं। इसमें हमने बहुत सारे इश्यूज के ऊपर डिस्कस किया। दोनों के दोनों जो कंट्री हैं वो free, open, inclusive and rule based Indo Pacific region के लिए काम करना चाहते हैं। ओके, वो चाहते हैं कि यहाँ की जो स्टेबिलिटी है वो सभी कंट्रीज़ रीजन में, इस रीजन में जो सभी कंट्रीज़ हैं उनके फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारे कॉमन सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं। इसके अलावा रीजनल सिक्योरिटी आर्किटेक्चर को भी इन्हेंस करने के लिए दोनों के दोनों कंट्री काम करते हैं। मतलब ये सारी जो चीज़ें जिनमें हम कॉपरेशन करते हैं, ओके, और ये जो कॉपरेशन है वो ही हमें पास में लेकर के आया क्वाड ग्रुप के साथ में। ओके, मालाबार नेवल एक्सरसाइज 2021 में भी जो इंडिया है उन्होंने भी पार्टिसिपेशन किया और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से भी रिप्रेजेंटिंग हुआ। ओके, 2020 में जो हमारे बीच में टू वे टू ट्रेड है वो two twenty four point four billion dollar का हुआ। अब यहाँ पर ये बताया गया है कि हमारे जो रिलेशन है वो काफ़ी शानदार हो रहे हैं, बहुत शानदार रिलेशन है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, लेकिन कुछ प्रॉब्लम भी है। प्रॉब्लम ये है कि डेयरी प्रोडक्ट्स को लेकर के जब ऑस्ट्रेलिया हमारे यहाँ पर एक्सपोर्ट करता है तो ये जो एक्सपोर्ट आइटम्स हैं इनके ऊपर बहुत ज़्यादा हाई टैरिफ है इंडिया में एग्रीकल्चर और डेयरी प्रोडक्ट्स के ऊपर, जिसकी वजह से हमारे जो रिलेशन है उनमें कुछ प्रॉब्लम होती है। इसकी सेम इसी तरीके से इंडिया में, इंडिया जो है वो जब इसके स्किल्ड प्रोफेशनल्स ऑस्ट्रेलिया में जाते हैं तो ऑस्ट्रेलिया का जो लेबर मार्केट है वहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन हम फील करते हैं। तो इस तरीके के जो non tariff, non tariff barriers हैं हमारे स्किल्ड प्रोफेशनल्स के ऊपर, उनको हटाने की आवश्यकता है। ये कुछ जो पॉइंट्स हैं इनको अगर सोल्व किया जाता है तो हमारे जो बायलैटरल रिलेशन है वो बेहतरीन होने वाले हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, यहाँ देखिए, हमारे जो पीएम हैं वो नेक्स्ट वीक यूएस की विजिट पर जाएंगे, वहाँ पर वो क्वाड समिट में पार्टिसिपेशन करेंगे और स्पेशली वैक्सीन को लेकर के कि 2022 की लास्ट तक 1 बिलियन वैक्सीन जो है वो सर्कुलेट की जाएगी ग्लोबल लेवल पर, इसके ऊपर डिस्कशन हो सकता है। और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली को भी वो एक तरीके से संबोधित करेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। अब वहाँ जाकर के किन किन पॉइंट्स के ऊपर डिस्कशन होता है ये देखने वाली बात होगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ देखिए, एक सेकेंड, कल 14 सितंबर था और 14 सितंबर 1949 को हिंदी को ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में शामिल किया गया था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। We adopted the constitution. We also accepted the decision on September 14, 1949 to have Hindi as the country's official language and Devanagari as the script. तो ये जो 14 सितंबर है इसको हिंदी दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, यहाँ पर जल्द ही जो कोवैक्सीन है, कोवैक्सीन किसने बनाई है? भारत बायोटेक ने आईसीएमआर के साथ मिलकर के बनाई है और WHO world health organisation जल्द ही इसको अपना अप्रूवल देने वाला है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पर देखिए, फॉरेन पेज से है, यहाँ पे देखो, देखो अफगानिस्तान जो एम्बेसडर है, ठीक है, काबुल के द्वारा जिनको अपॉइंट किया गया था काबुल गवर्नमेंट के द्वारा, हालांकि लास्ट मंथ जो काबुल गवर्नमेंट है वो कोलैप्स हो गई, इसकी वजह से जो यूएन है, यूएन में यहाँ पर जो रिप्रेजेंटेशन है, अभी जो न्यू तालिबान अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने कुछ भी अपना यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन नहीं दिखाया है और इसीलिए यहाँ पर नासिर अहमद अंदिशा को जो अफगानिस्तान एम्बेसडर हैं उनको यूएन का मेंबर बना दिया गया है। मतलब अफगानिस्तान की तरफ से रिप्रेजेंटेशन जो है वो ये करेंगे। ओके, हालांकि अभी देखने वाली बात ये होगी कि तालिबान जो है वो अपनी तरफ से किसी अथॉरिटी को यहाँ पर अपॉइंट करता है कि सेम जो एम्बेसडर हैं उनको ही रेगुलर फॉलो करने दिया जाता है। बहुत सारे इशू यहाँ पर उठाए गए हैं कि जो यूएन है वो चुप नहीं रह सकता किसी भी राइट्स को लेकर के कि वहाँ पर वीमेन के राइट्स, चिल्ड्रन के जो राइट्स हैं उनको वायलेशन किया जाए, क्योंकि 15 अगस्त को तालिबान ने टेक ओवर कर लिया और स्पेशली पंजशीर वैली जहां पर उनके ओपोनेंट थे उस एरिया को भी तालिबान ने अपने अंडर कैप्चर कर लिया। तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि वहां पर जो राइट्स हैं उनका वायलेशन नहीं हो रहा हो। तो जो मिलियंस लोग हैं उनकी लाइफ, ह्यूमन राइट्स, ह्यूमैनिटेरियन जो क्राइसिस हो रहा है, इसके लिए सभी कंट्रीज़ को आगे आना चाहिए और यहाँ पर जो इन्वेस्टिगेशन होने की आवश्यकता है कि ह्यूमन राइट्स का अब्यूजिव तरीके से यूज़ तो नहीं हो रहा है। ओके, तो ये आज का हमारा इम्पोर्टेंट डिस्कशन था। Okay, thank you.